प्रेम एक ऐसी भाबना है जो मनिश्य को जीवन की ओल ले जाती है। ये एक ऐसा अनुभव है जो हमें अपने अस्थित्व के गहन स्थर तक ले जाता है। लेकिन अकसर लोग प्रेम से ड़ते हैं। क्योंकि इससे एक ऐसा शण आता है जब वे मृत्यू के बहुत करीब महसूस करते हैं। ये भेम उन्हें प्रेम से आनंद को पूरी तरह से अनुभव करने से रोपता है। शोद करताओं ने पाया है जब लोग प्रेम और काम संबंद के घेरे और गैसमे के शणों का अनुभव करते हैं। तो उन्हें अचानक ऐसा लगता है जैसे वे मृत्यू के करीब हैं। पिगल रहे हैं। गायब हो रहे हैं। ये अनुभव उन्हें डरा देता है और वे जड़ हो जाते हैं। यही कारण है लाखो स्थ्रियां कभी और गैसम तक नहीं पहुँच पाते हैं। और ठंडी बनी रहते हैं। पूर्शव में भी समय से पहले शीगरपतन की समस्या आम हैं। क्योंकि वे भे के कारण परिपक और गैसमें प्राप नहीं कर पाते हैं। मनोविज्याने इस समस्या का विश्टेशन करते रहते हैं। लेकिन वास्तव एक जड़ तक नहीं पहुँच पाते हैं। पूर्व में इस बात को समझा गया है। कि 99.9% मनोविज्यान एक समस्या हैं वास्तव में अध्यात्मित अज्यानता में नहीं थे। जब तक इस अज्यानता को दूर नहीं किया जाता है। ये समस्या बनी रहते हैं। मस्चमी मनोविज्यान लक्षणों का विश्लेशन करता रहता है। लेकिन समस्या के मूल को कभी नहीं चुँधा। इस समस्या का समादान धियान में नेथ है। ध्यान हमें एक अनुभव कराता है कि हम अमर हैं, हमारा अस्थित्व जनम रित्यू से परे हैं, इस अमरता के अनुभव से एक नया जीवन, एक नई जीवन शैली का अधार बनता है, जो निर्भे, दुख और चिंता रहीत होती है, ऐसा जीवन हर पल आनन्द में होता है, ना अस्रकार ध्यान के माध्यम से अमरता का एक अनुभव संभव होता है, जो मनोवग्यानिक समस्याओं की जड़ों को काट देता है, एक बार जब यह अज्यानता दूर हो जाती है, तो यह समस्याओं अपने आप गायब हो जाता है, ध्यान का पूरा कार्य इन जड़ों को का करना हमें अपने अस्तित्यों की अमरता से परिशित कराते हैं जिससे जीवन के हर पल में अध्युत्य आनन की अनुभूती होती है रणाव